आज हम मफ कपलिंग के बारे में पढ़ेंगे In this कपलिंग, the मफ और स्लीव is made into two parts of the cast iron and they are joined together by mean of mild steel stud or board फीक, इसमें हम दो हाउसिंग बनाते हैं अगर मुझे ये, for example, ये दो shaft join कर रही है तुमें क्या करूँगा, ये मैंने housing ले ली इस housing को इनके उपर मैंने cover कर दिया और यहां में nut या board fix कर सकता हूँ और ये दोनों shaft यहां तक join रहेंगी, पूरी आसपास यहां पूरी touch रहेंगी और इसके उपर segment होगा यहां में एक key fix करूँगा है, कुछ ऐसे, ठीक, the advantage of this coupling is the assemble, dismantling of the coupling is possible without changing the position of shaft, हम shaft की position change किये बिना भी इसे बदल सकते हैं, advantage ले सकते हैं इसके हैं ना, assemble और dismantle हम इसे shaft की position change किये बिना भी कर सकते हैं, इस coupling को, यह देखी, यह muff coupling मैंने दिखाई हुई है, यह butt type muff coupling है, यह इसमें एक shaft यहां से जा रही है, यह shaft यहां से आ रही है, और यहां मैंने यह देखो, की फसी हुई है, यहां मैं एक key fix कर दूँगा, यह दोनों touch रहेंगी आपस में shafts, कुछ यहां तक, ठीक, देखिए इसका drawing देखते हैं इसकी, यह देखिए, यह housing है बाहर की outer, यह shaft यहां पे touch हो गई, और इस segment में मैंने एक key fix कर दी, ठीक, अब easily यहां से यहां power transmit हो सकती है, अब देखिए, यहां अगर मैं बात करूँ, इन दोनों को join कर रखा है, मैंने यहां पे, यह cut section बनाया हुगा है, अब इसमें D की value आपको कुछ दूँगा, और आपको यह दोनों view ड्रॉ करने होंगे, ठीक, वो D की value कुछ भी दे सकता है आपको, यहांने कि, mainly D की अगर मैं बात करूँ, तो यह क्या होगी, shaft का diameter, तो अगर exam में D की value 30 mm आती है, तो आप 30 mm लेके calculate करेंगे, यह सारी जो भी dimensions निकलेंगी, वो आप उस हिसाब से इसको draw करेंगे, यानि कि वो exam में problem में D की value देगा, या इनकी proper dimension देगा, जैसे 1.5 D है, तो इसको into करके देगा, यह कितना है, 20 है, 30 है, 40 है, बट आहम तोर पे इनके परिशन दी की value देकर आते हैं, as usual, ज्यादा तर इन्हें D की value देकर ही पूछा जाता है, यहां आप fix कर देंगे, ना, चलिए, अब next देखते है, T की dimensions आपको पताएं, आपको निकालना आता है, कि W कैसे निकलेगा, ती की value कैसे निकलेगी, वो आपको बताएगा कौन सी की है यह, जो की हो, आप उसके values को put करेंगे, जैसे कि आपने पढ़ा हुआ था पिछली classes में, की इसकी value निकालेंगे और फिर यहां पे बनाएंगे अब यह देखिए, half lap muff coupling की अगर मैं बात करो, तो यह क्या होगी, इस shaft को मैंने कुछ ऐसे काट रखा है, इस position में, और इस shaft को कुछ ऐसे, और फिर उसके बाद मैंने क्या किया है, दोनों को overlap कर दिया, ठीक, और मैंने यहां से इसको housing के दुरू fix कर दिया, तो ऐसी type coupling को, इ इसकी drawing देखते हैं, यह देखिए, यह देखिए, यह इसकी drawing दे रखिए है, इसम वैसी है, बस shaft में हमने क्या करेंगे, ऐसे overlap कर देंगे, इस shape में, ठीक, इस shape में, यहां पे भी वो क्या करेगा, एक D की value देगा, 40 देदे, 30 देदे, जो भी आपको value दे गई है, उससे आप पहले dimensions निकालेंगे, और फिर यह figure बनाएंगे, ठीक, यह मैं split muff coupling देख रहा हूँ, split muff coupling में हम क्या करते हैं, यहां stud या nut bolt भी fix करते हैं, ठीक, यह देखिए, working सबकी same है, but construction change हो रहा है, यह देखिए, यहां इसने यह stud डाल रखते हैं, अना mild steel के stud होंगे, यह हमने fix करते है और same, उसी fashion में हमने, उसी style में यह shaft को fix कर रखा है, जैसा कि हमने butt के case में देखा था, ठीक, तो यह easily fix हो जाएंगे, अब non-resid old sam coupling पढ़ने से पहले, अगर आपके muff coupling में कोई भी doubts हैं, तो वो आप पूछ सकते हैं,